दोस्तों एक भाई ने कमेंट किया था कि YouTube को desktop पर kaise laye, क्या YouTube को desktop पर kaise laye? तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पर laptop में YouTube ये desktop पर आया हुआ है। अभी क्या करना है, हमें अपने desktop में लाना है तो क्या प्रोसीजर होगा, तो सबसे आसान तरीका मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने laptop या computer में गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। यहाँ गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आपको सबसे पहले YouTube की वेबसाइट जो हम desktop पर इस्तेमाल करते हैं, वेब ऐप है, उसको इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर हमें यूट्यूब डॉट कॉम को जो है ओपन कर लेना है। एक और तरीका है जिससे आप दोस्तों YouTube को desktop पर ला सकते हैं। वो तरीका ये है कि आप माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से भी desktop पर ला सकते हैं YouTube को, ठीक है। तो यहाँ पर यूट्यूब डॉट कॉम को यहाँ पर ओपन कर लेना है। जैसे ही YouTube पूरी तरह से ओपन हो जाए, आपको गूगल क्रोम में यहाँ पर कॉर्नर पे जो थ्री डॉट दिख रही है, तीन लाइनें जो यहाँ पर दिख रही है, डॉट डॉट डॉट, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आएंगे, नीचे की साइड में आपको मोर टूल्स दिखाई देगा और मोर टूल्स के बगल में आपको यहाँ देखेंगे तो नीचे की साइड में एक create shortcut का ऑप्शन आता है। create shortcut पर क्लिक कर देंगे। जैसे create shortcut पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और यहाँ पर YouTube लिखा आएगा। यहाँ पर आपको ओपन एज विंडो पर चेक बॉक्स को जो है चेक कर देना है एंड उसके बाद से यहाँ पर दोस्तों आपको क्रिएट पर क्लिक करना है। तो सबसे पहले चेक पर क्लिक कीजिए एंड क्रिएट पर क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करते हैं दोस्तों तो अब क्या है कि आपका जो YouTube है वो desktop पर आ जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए ये YouTube जो है desktop पर आ चुका है। दूसरा तरीका ये है कि आप इसे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको गूगल में जाकर सर्च करना होगा download YouTube for PC, okay. इस पे इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पहला जो वेबसाइट आ रहा है माइक्रोसॉफ्ट की, इस पर क्लिक कर देना है, गेट YouTube माइक्रोसॉफ्ट स्टोर। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये एक अलग सा माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट ओपन हो जाएगी और इस तरीके से कुछ लेआउट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, फ्री एंड गेट। आपको क्या करना है, यहाँ पर गेट वाला जो आइकॉन है इस पर क्लिक कर देना है। सिंपली गेट वाले आइकॉन पर क्लिक कीजिए। गेट वाले आइकॉन पर क्लिक करने के बाद आपके सिस्टम में YouTube जो है डाउनलोड हो जाएगा और आप इसे फिर से YouTube desktop पर ला सकते हैं।